So hello guys, welcome to Traidev. So guys, there is a very big update from Python. Like they are introduced their pyscript.net. So pyscript.net is working like JavaScript. Like इन्होंने जो इंट्रोड्यूस किया है PyScript को, वो रिप्लेसमेंट ऑफ JavaScript इंट्रोड्यूस किया है। इसकी हेल्प से आप जैसे देख सकते हैं ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। आप टाइप करेंगे गूगल पे PyScript डॉट नेट, राइट, या फिर आप यू आर एल डिस्क्रिप्शन में आके ले सकते हैं। सो वहाँ आप देखेंगे यहाँ का इसका ऑफिशियल वेबसाइट का लैंडिंग पेज इन्होंने लॉन्च किया है, राइट। सो देखिए run Python in your H T M L. So as per you can see like PyScript print now you can, right, कि आप PyScript का टैग लगा के HTML के अंदर ही कहीं भी हेड टैग के अंदर, बॉडी टैग के अंदर आप इस स्क्रिप्ट के थ्रू आप अपनी Python रन कर सकते हैं। एंड Python रन करने का मीन्स कि आप Python की कोई भी लाइब्रेरी, मैटप्लॉटलिब या फिर आपको कोई स्क्रैपर बनाना, मतलब कुछ भी करना है तो आप Python के जितने भी आप लाइब्रेरी यूज़ करते हैं एंड मशीन लर्निंग के लिए, तो वो आप डायरेक्टली वेब ब्राउज़र में अपने यूज़ कर सकते हैं, राइट। सो सबसे पहले इसको चलिए, अ, यूज़ करना स्टार्ट करते हैं। And end of the video कुछ स्पेशल भी मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में कि मे बी उसका अभी तो मैंने डॉक्यूमेंटेशन में नहीं पढ़ा कि ऐसा है कि नहीं, बट हाँ वो हम इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं एंड ट्राई कर सकते हैं। सो, देखिए सबसे पहले आप इसको देख सकते हैं एंड then यहाँ पे आप इसको डायरेक्ट यहाँ से डाउनलोड करके भी इंस्टॉल कर सकते हैं सिस्टम में अपने, एंड रादर देन आप यहाँ से इसको डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हैं। एंड फ्रेंड इंस्टॉल करने का मीन्स इनका है just kidding, you don't need to install anything, just you need to paste the two C D N links, cloud links. Okay, so आप यहाँ से लिंक कॉपी करेंगे एंड मैं चलता हूँ अपने विजुअल स्टूडियो कोड में। ओके, सो यहाँ मैंने दो फाइल्स बनाई हैं, एक है hello dot H T M L and main dot py, ये मैं आपको बताऊँगा। सो सबसे पहले आप यहाँ पे एक HTML का स्ट्रक्चर कॉल कर लेंगे, okay, H T M L tag and यहाँ पे एक हेड टैग, एंड यहाँ पे आपको हेड टैग के अंदर ही दोनों यू आर एल्स पेस्ट करने हैं, जैसे कि आप कोई भी सी डी एन का लिंक पेस्ट करते हैं अपनी वेबसाइट के लिए, राइट। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे बॉडी टैग यूज़ करना है, बॉडी टैग के अंदर आप जो लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। ओके, सो जस्ट आपको इतना ही करना है। आपको Python रन करने के लिए, अपनी किसी भी Python की लाइब्रेरी को रन करने के लिए आपको केवल यही यूज़ करना है। ओके, तो चलिए मैं आपको ये सिंपल करके दिखाता हूँ सबसे पहले कि चलिए इसको ही उठाते हैं सबसे पहले, PyScript का ये बेसिक टैग उठाते हैं हम एंड इसको बॉडी के अंदर पेस्ट करते हैं। ओके, एंड आपको अगर आप विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ कर रहे हैं या आप सिंपल नोटपैड भी यूज़ कर रहे हैं तो आपको डायरेक्ट रन करनी पड़ेगी डबल क्लिक करके। रादर देन मैं आपको बताऊंगा कि, आ, आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप विजुअल स्टूडियो कोड यूज़ कीजिए और उनका एक एक्सटेंशन है लाइव सर्वर। ओके, आप मैं एक्सटे-, अगर कमेंट कीजिए, मैं एक एक्सटेंशन की सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि कौन से एक्सटेंशन मैं यूज़ करता हूँ स्पीड वर्किंग के लिए, सो आप उसको देख सकते हैं, राइट। तो चलिए अब इसको रन करते हैं। तो इसका कमांड शॉर्टकट है window L window O for live server running. Okay, तो देखिए रन हो गया।
So it could okay. Python का जो अभी ये पाई, PyScript आया है, ये एक लिटिल बिट वन सेकंड से टू सेकंड लेता है कोई भी स्क्रिप्ट को अपनी रन करने में, राइट। जैसे मान के चलिए ये मैंने इसको चेंज करता हूँ, मैं print hello you can see का subscribe, subscribe the channel and friends subscribe ज़रूर करना, बहुत ज़रूरी है। ओके, सो लाइव सर्वर की वजह से यहाँ पे मुझे रीलोड करने की जरूरत नहीं पड़ती है, बट ये देखिए मैंने इसको रिफ्रेश किया, एक सेकेंड, एक सेकेंड का इन्होंने वेटिंग टाइम लिया है, एक सेकेंड में पूरा Python. अब देखिए पाई, पाई स्क्रिप्ट जो है वो क्या है मैं आपको बताऊं, बैकएंड में क्या हो रहा है, JavaScript का ही कोड वो यूज़ कर रहे हैं एंड रीडायरेक्ट कर रहे हैं अपने सिस्टम कोड से। लाइक आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल ये JavaScript का ही कोड है, async function, initializer, post initializer, सारा जो वर्क है वो आप JavaScript के थ्रू ही वर्क कर रहे हैं इसके अंदर। बट आप एज you know कि Python जो लाइब, Python लैंग्वेज है बहुत ही सिंपल एंड ईजी लैंग्वेज है, आपको कुछ भी करना हो तो आप इजीली कुछ लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करके वो वर्क कर सकते हैं। सो Python जो डेवलपर्स है उनके लिए बहुत अच्छी चीज़ ये इंट्रोड्यूस हुई है, राइट। सो इसके बाद हम चलते हैं, लाइक आपने देख तो लिया कि सिंपल कोड है। अब मैं इसको कुछ और भी यहाँ पर डाल सकता हूँ, अलर्ट डाल सकता हूँ, या बहुत सी चीज़ें हैं जो इसमें इंट्रोड्यूस हुई है। तो अब देखते हैं, चलिए इसमें और क्या लिखा हुआ है। ये तो इनका ट्विटर अकाउंट है। Say hello to PyScript. So Py, PyScript is a framework that allows users to create rich Python application in the browser using HTML interface. Like अभी जो हम Python के लिए Django वगैरह का फ्रेमवर्क, Flask वगैरह फ्रेमवर्क यूज़ करते थे वेब बनाने के लिए, वो हम आपको, हमको यूज़ नहीं करना है, हम डायरेक्ट HTML use करके कर सकते हैं। Sorry. So PyScript aim to give user a first-class programming language that has consistent styling rules, is more expressive and is easier to learn. Python easier to learn है, right? So what is PyScript? So यहाँ पे आप आराम से लिंक्स वगैरह खोल के पढ़ सकते हैं। मैंने जैसा आपको बताया है वैसे उतना ही लिखा हुआ है इसमें कि इकोसिस्टम है Python with JavaScript bidirectional, as I told you, bidirectional communication between Python and JavaScript objects and namespace. कहीं ना कहीं JavaScript यूज़ हो रही है। Environment management allow user to define the packages and files to include for the page code to run. Okay, तो चलिए अब इसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल देखने के लिए आपको सिंपल जाना है यहाँ के GitHub अकाउंट में इनके, जहाँ पे इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है PyScript को। एंड यहाँ पे आप इजीली कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं अगर आपको कुछ भी कंट्रीब्यूट करना हो अपने लिए, कोड, ब्लॉग, ब्ला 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 जो भी है, कोई भी इशू आपको आ रहा हो तो आप यहाँ पे इजीली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं अपना फॉर डेवलपर्स। ओके, सो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है यहाँ पे, what is PyScript, यहाँ फिर समरी आ गई एंड ये आ गए ट्राई PyScript के लिए सिंपल दो आपके सी डी एन्स लिंक, एक स्क्रिप्ट का एंड एक लिंक का, ठीक है, मतलब स्टाइल शीट। ओके, तो चलिए इसके एग्जाम्पल पे चलते हैं। यहाँ पे एक एग्जाम्पल का लिंक था। ओके, तो check out the PyScript examples. Okay, so just आपको इसको ओपन करना है एंड uh, यहाँ पे बहुत सारे फ्रेंड्स, बहुत सारी लाइब्रेरीज कोड लिखे हुए हैं, तो आप इनको ईजिली रन कर सकते हैं। देखिए मैं आपको एक सिंपल दिखाता हूँ। सबसे पहले hello world dot H T M L को हम ओपन करते हैं। ओके, सो देखिए यहाँ ये सिंपल HTML का कोड है एंड यहाँ इन्होंने लिंक जो पेस्ट कर रखा है वो इन्होंने कर रखा है जब हम कोई भी कोड, मतलब अगर हम इसको यहाँ से डाउनलोड करेंगे, अगर इफ हम डाउनलोड करते हैं तो हमको ये डायरेक्ट एक जिप फोल्डर देगा जिसको हम अनजिप करके यूज़ कर सकते हैं। एंड इससे स्पीड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपका यूआरएल बेस है तो भी उतनी स्पीड लेगा, अगर आपको ये Source को डाउनलोड करेंगे तो भी स्पीड लेगा। मैं दोनों टेस्ट कर चुका हूँ। ओके, सो ऐसा कोई इशू नहीं है, बट आप कर सकते हो। तो मैं इस कोड को कॉपी करता हूँ। ओके, मैंने इतना कॉपी किया, इसको मैंने यहाँ पे लेके आया एंड दो ये जो टैग है मैं इसको यहाँ से रिप्लेस कर देता हूँ, क्योंकि ये आपका लोकल स्टोरेज के लिए कि अगर लोकल स्टोरेज में आप सेव करते हो तो। एंड सिंपल मुझे इसको यहाँ से हटाना है। ओके, तो देखिए ये ऑटोमेटिक ऑब्वियसली लाइव सर्वर है तो ये ऑटोमेटिक रीलोड हो गया। This is the current date and time so as computed by Python. So आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ, ज़्यादा जूम हो गया सॉरी। PyScript का tag, okay, and then from date time import date time. Like हमने जैसे हम Python में इंपोर्ट करते हैं तो हमने एज इसको इजीली इंपोर्ट किया है, नाउ वेरिएबल बनाया है and date time dot now and now dot start sorry string time, okay, and यहाँ से हमने टाइम का फॉर्मेट दे दिया जिससे वहाँ पे डेट कॉल हो रही है। सो गाइस अगर आप इस चीज़ को थोड़ा सा नोटिस करेंगे कि यहाँ पे अभी स्टाइलिंग नहीं आ रही है, बिल्कुल as it is simple text आ रहा है जैसा हमारा स्ट्रिंग है। सो विजुअल स्टूडियोज पे काम करेगा बिकॉज ये अभी भी इंट्रोड्यूस हुआ है, बट हम इसको एक्सटर्नली भी यूज़ कर सकते हैं। लाइक मैं इस कोड को कॉपी करता हूँ, ओके, इस पूरे कोड को यहाँ से डिलीट करता हूँ और एज अ JavaScript जैसे हम गेट एलिमेंट बाय आईडी या डॉट वैल्यू या डॉट बाय आईडी करते हैं तो यहाँ पे भी हम उसको चीज़ को कर सकते हैं। तो मैंने क्या करा, एच वन लिया, आईडी डिफाइन की, आईडी डिफाइन की डेट, या मैं आपको C date current date, okay, and then मैं यहाँ पे एक फाइल क्रिएट करूँगा जो मैंने ऑलरेडी क्रिएट की है, मैन डॉट Python, ओके। अब आपको सिंपल ये कोड यहाँ पे करना है। सो आप देख सकते हैं कि जैसा Python का कोड हमारा रिफ्लेक्ट होता है कि किस तरीके से कलर कोडिंग है उसकी, तो अगर आप Python में मैन डॉट पाई करके एक फाइल अलग से एक्सटर्नली बना के उसको यहाँ इंपोर्ट करेंगे तो आपका ऐसे भी काम चल जाएगा। ओके, तो चलिए इसको इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट करने के लिए सिंपल आप ऐसे कहीं भी इंपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ मैं इस पर डालूंगा PyScript, ओके, एंड यहाँ डालूंगा मैं जैसे हम JavaScript में डालते हैं Source का टैग, एंड यहाँ पे फाइल का नाम जो हमारे जिस फोल्डर में है, मैं ये मेरी जस्ट इसी फोल्डर में पास में ही है जैसे आप देख सकते हैं, एंड मैंने इसको ओपन क्लोज किया। ओके, सो यहाँ आईडी है सी वन। ओके, तो अब हमको सिंपल PyScript का कोड लिखना है। सो PyScript डॉट राइट, जैसे डॉक्यूमेंट डॉट राइट हम करते हैं, okay, so PyScript dot write and then यहाँ को आपको यहाँ पे ये आईडी पास करनी है, जो आप जिस भी वेरिएबल में सॉरी जिस भी टैग में आपको वैल्यू पास करानी है तो आपको यहाँ पे उसकी आईडी देनी है। ओके, सो यहाँ पे हम देंगे सी डेट एंड कॉमा लगा के हम अपनी वैल्यू पास करेंगे। ओके, सो डेट के अंदर हमने ये नाउ डॉट स्टेट फ्रेम करके जो पूरा डेट फॉर्मेट है वो ले लिया एंड यहाँ पे हम इसको डेट को पेस्ट कर देंगे सिंपल। सो यहाँ पे आपने ऑटोमेटिक यहाँ पे PyScript में Source को इसको कॉल करा लिया, तो जस्ट इसको देखते हैं। ओके, सो ये लाइव सर्वर है, तो जैसे ही वहाँ पे मैं सेव करता हूँ ये ऑटोमेटिक आ जाता है। So this is the current date time so compute by the Python. So आपने यहाँ पे दोनों तरीके देखे कि हम कैसे एक फाइल को, Python की जो PyScript फाइल है उसको हम कैसे इंटीग्रेट भी कर सकते हैं, इनलाइन लिख सकते हैं, या सेकेंडरी हम इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं अदर फाइल से। ओके, देखते हैं। एंड यहाँ पे गाइज आपको बहुत डेमो देखने को मिलेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें आपको मारी, अगर आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आप मारियो गेम को भी यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप इस पर जाइए एंड यहाँ पे जाके इस कोड को सिंपल डाउनलोड कर लीजिए। ओके, एंड uh, मैं आपको कुछ और रन करके दिखाता हूँ एग्जांपल। मैं आपको मैट प्लॉट लिब का एग्जांपल रन करके दिखाता हूँ, which is wisely using in HTML as a Python. Okay, so simple आपको कुछ नहीं, यहाँ से आप इस कोड को, कोड ब्लॉक को पेज कॉपी कीजिए एंड इसको यहाँ से रिप्लेस कर दीजिए। ओके, बस आपको ये दोनों फाइल रिप्लेस करनी है। देखिए वन टू थ्री, सो ये आप देख सकते हैं triple colour delineation triangulation, triangulation flat shading. Okay, so आप देख सकते हैं मैट प्लॉट लिब हमने यहाँ पे क्या करा, पाई एनवायरनमेंट बनाया सबसे पहले, मैट प्लॉट लिब को इंपोर्ट किया, एक एनवायरनमेंट बनाया इसका, एंड then यहाँ पे हमने इसको इंपोर्ट कर लिया। आप डायरेक्टली इसको रन कर सकते हो एज इट इज़, जैसे कि आप Python में कोड करते हो बिल्कुल वैसे। ओके, सो ये हमारा PyScript का कोड है। यहाँ पे देखिए आउटपुट का टैग है एम पी एल टैग के अंदर जो डिव है यहाँ पे, इस डिव के अंदर हमें अपना जो आपका ये है मैट प्लॉट लिब ये एक्सपोर्ट किया है। ओके, सो गाइस और भी इसके बहुत एग्जाम्पल्स हैं, आप जब एग्जाम्पल वाले टैग में जाएंगे मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। सो आपको बहुत सारे एग्जाम्पल मिल जाएंगे देखने के लिए। सो let's see कि पाई PyScript कैसे JavaScript को रिप्लेस करता है। फर्स्ट थिंग, एंड जो मैं आपको बता रहा था कि स्टार्टिंग में वीडियो में कि अगर आप वीडियो के एंड तक जाएंगे तो मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा कि जैसे सपोज कीजिए हम PHP अगर अपना कोड राइट करते हैं, okay, so PHP code write करने में हम सिंपल अपना PHP का कोड वहाँ पे ब्लॉक स्टार्ट करते हैं, okay, and PHP code block करके हम PHP का कोड लिख देते हैं। ओके, सो मे बी जो हम Python के अंदर अपना एसक्यूएल का डेटाबेस या पोस्ट गेट वगैरह हम यूज़ करते हैं, तो मे बी हम इसको सेम HTML के अंदर भी अपना यूज़ कर सकते हैं, राइट। जैसे आपको पूरा Python का कोड बना के फिर django वगैरह इंटीग्रेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिंपल यहाँ पे आ, जो हमारी कुछ लाइब्रेरीज होती हैं लाइक इंपोर्ट एंड जो पोस्ट वगैरह गेट वगैरह के मेथड के लिए हम यूज़ करते हैं, ओके, सो वो उनको इंपोर्ट करके आप इजीली काम करा सकते हैं। जैसे एक HTML lib भी होती है फाइल, ठीक है, इसके थ्रू, या फिर एक ब्यूटीफायर होता है, और उसके अलावा MySQL जो DB होता है, MySQL extension जो होता है, उसके थ्रू भी आप यूज़ कर सकते हैं इसको। या रिक्वेस्ट जो आपका टैब होता है import request, okay, and request के थ्रू फिर आप यहाँ पे जो भी आपको API call वगैरह आप लगाना चाहते हैं, गेट पोस्ट वगैरह जो भी, वो आप यहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं with HTML tags. Okay, so friends अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, एंड अगर आपको कोई भी इसमें इशू हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। एंड सेकंड थिंग, अगर आपने अभी तक इंस्टाग्राम का फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ उसको जाइए फॉलो कीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।